हेलो दोस्तों, मैं सूरज कुमार आपको स्वागत करता हूँ यूट्यूब चैनल SURYA CLASSES पे। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे। चलिए दोस्तों, जैसे कि आपको पता है डेली एट ए एम पर मेरा SPOKEN ENGLISH का दोस्तों क्लास होता है। तो दोस्तों उसी के लेकर फिर से आप लोगों दोस्त फिर से आप लोगों के बीच आ गए दोस्तों। तो चलिए कुछ आज इम्पोर्टेंट शॉर्ट फ्रेजेस के बारे में जानते हैं कि कैसे इसको हम प्रयोग करके बोल सकते हैं दोस्तों। तो आज का सेशन दोस्तों थोड़ा छोटा ही होगा दोस्तों और इम्पोर्टेंट है दोस्तों, पर आपको कुछ देखने में थोड़ा धुंधला कम थोड़ा दिखाई देता होगा दोस्तों। तो इसके लिए दोस्तों आपसे खेद है दोस्तों कि कहने का मतलब ये अगले क्लास से आपको ऐसा नहीं मिलेगा दोस्तों। तो आप जो दिख रहा है दोस्तों, यदि आपको क्वालिटी बढ़ाकर आप क्या कीजिए, इसको पूरा उतारने का कोशिश कर लीजिए, उतार लीजिए। पर यदि आपको बाई चांस फिर भी यदि आपको देखने में प्रॉब्लम आए दोस्तों, तो जब हम बोलेंगे ना तो आप उस तरह से लिख लीजिएगा, ठीक है। तो आज मैनेज कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज के लिए ये सेशन को हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये क्लास बंद ना हो जाए दोस्तों आप लोगों के बीच, इसीलिए हम आज ये क्लास लेकर आ गए दोस्तों, क्यों क्योंकि इसमें कुछ टेक्निकल इशू है जिसके कारण दोस्तों आपको सही तरीका से प्रॉपर तरीका से शायद नहीं दिख रहा होगा। तो चलिए दोस्तों हम बोल देते हैं, बोलेंगे तो आप साथ साथ क्या कीजिएगा, यदि आपको नहीं दिखाई देता होगा तो आप लिखने का कोशिश कीजिएगा। क्लियर दोस्तों? तो चलिए, जो कि क्या है दोस्तों, आज का सेशन में हम बताने वाले हैं आपको शॉर्ट फ्रेजेज। क्या बताने वाले हैं दोस्तों? शॉर्ट फ्रेजेज। यानी शॉर्ट फ्रेजेज का मतलब क्या होता है दोस्तों, छोटा छोटा कुछ फ्रेज होता है दोस्तों। इसको सेंटेंस नहीं, इसको फ्रेज ही बोलेंगे क्योंकि इसको डायरेक्टली बोला जाता है। इसमें कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं होता दोस्तों। जैसे आपको डायरेक्टली इसको क्या करना है, फ्रेज होता है जिसको आप याद करके बोल ही सकते हैं। तो चलिए, जैसे पहला है दोस्तों ट्राई इट ऑन। पहला क्या है दोस्तों, try it on. Try it on का मतलब दोस्तों क्या होता है हिंदी में, पहन कर देखो। जैसे दोस्तों आप कहीं शॉपिंग करने जाते हैं या मान लीजिए कहीं पे कोई कपड़ा खरीदने जाते हैं तो वहाँ पे बोलते हैं ना, अपने साथ जो गए रहते हैं उनको बोलते हैं कि पहन कर देखो, ट्राई मतलब पहन कर देखो। इसके लिए आप दोस्तों इंग्लिश में क्या बोलेगा, ट्राई इट ऑन, पहन कर देखो। पहला नंबर सेंटेंस दोस्तों क्या, पहला फ्रेज क्या दोस्तों, ट्राई इट ऑन यानी पहन कर देखो। क्या है दोस्तों, ट्राई इट ऑन, पहन कर देखो। ट्राई इट ऑन, पहन कर देखो। नेक्स्ट दोस्तों ट्राई इट आउट यानी आजमा कर देखो। या तो आप बोलते हैं पहन कर देखो, इसके लिए आपको बोलना है ट्राई इट ऑन, या आजमा कर देखो दोस्तों, इसके लिए क्या प्रयोग है, ट्राई इट आउट यानी आजमा कर देखो। यानी आप उनको बोलते हैं ना, जो जिसको कपड़ा लेना रहता है, जिसके लिए लेना रहता है, उनको बोलते हैं कि पहन कर देखो या आजमा कर देखो। तो दोस्तों पहन कर देखो, पहन कर देखो का क्या होगा इंग्लिश में, ट्राई इट ऑन, और आजमा कर देखो, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, ट्राई इट आउट। क्या बोलेंगे दोस्तों, ट्राई इट आउट।
ट्राई it out यानी आजमा कर देखो। नेक्स्ट है दोस्तों ट्राई it out यानी ट्राई it out के लिए ही है, ऐसे आज मतलब कोई पहनने वाला चीज़ है तो आप वहाँ पे आजमा कर देखने के लिए बोलते हैं, यानी उसको पहन कर देखने के लिए। या मान लीजिए खाने वाला चीज़ है तो आजमा कर देखो का मतलब खा कर देखो। मान लीजिए कोई मिठाई है या कुछ है खाने वाला चीज़ है, उसको भी आप इसको बोल सकते हैं। तो कपड़ा के लिए भी बोल सकते हैं कि ट्राई it on, और कुछ खाने वाला पदार्थ है उसके लिए भी प्रयोग कर सकते हैं ट्राई it out का, सॉरी ट्राई it out का प्रयोग आजमा कर देखने के लिए भी प्रयोग कर सकते हैं। और खा कर देखो, खाने वाला चीज़ है तो वहाँ भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या पहनने वाला चीज़ है दोस्तों तो वहाँ भी इसका प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए पहला सेंटेंस था ट्राई it on यानी पहन कर देखो। नेक्स्ट है दोस्तों ट्राई it out यानी आजमा कर देखो, यदि कोई कपड़ा है तब। अभी ट्राई it out यानी दोस्तों यदि कोई खाने वाला पदार्थ है, खाने वाला चीज़ है तो वहाँ पर आप बोलेगा ट्राई it out का मतलब खा कर देखो। खा कर देखो के लिए भी दोस्तों यही से यही फ्रेज का प्रयोग करना है, क्या, ट्राई it out. Next है दोस्तों that's true, that's true यानी that is true. जैसे आपको कोई पूछेगा कि बहुत अच्छा है ना, तो आप क्या बोलते हैं, सो तो है, ऐसे बोलते हैं दोस्तों, यानी हाँ है, यानी इसके लिए आप क्या बोलते हैं, सो तो है। तो इसके लिए इंग्लिश में क्या प्रयोग कीजिएगा, डैट्स that's true यानी that is true, सो तो है, आपका बात सही है। इसके लिए प्रयोग दोस्तों हम लोग क्या करेंगे इंग्लिश में, that's true, that's true. Next है दोस्तों सिंस when, कब से। जैसे कोई काम कर रहे हैं दोस्तों, अभी कोई सामने वाला बोल रहा है ये कब से कर रहे हैं, तो कब से के इंग्लिश में दोस्तों क्या होगा, सिंस when, यानी कब से ये काम कर रहे हैं। जैसे कोई काम आपको कोई मतलब आपको देख रहे हैं फर्स्ट टाइम करते हुए और उसको नहीं पता है कब से आप स्टार्ट किए ये काम, तो बोलते हैं ना कब से, सिंस when. कब से का मतलब क्या बोलेंगे दोस्तों, सिंस when, since when मतलब कब से। नेक्स्ट दोस्तों who did who did it यानी ये किसने किया। जैसे कोई कोई गलती कर देता है, कोई तोड़ देता है, मान लीजिए कोई गमला या कुछ फोड़ देता है बच्चा लोग, जैसे आप देखते हैं तो आप क्या बोलते हैं, ये किसने किया, ये किसने किया कि दोस्तों इंग्लिश में क्या बोलेंगे, when did it. क्या बोलेंगे दोस्तों, when did it. क्या बोलेंगे, when did it, when did it, यह ये किसने किया, who did it, who did it के दोस्तों क्या बोलेंगे, ये किसने किया, who did it, ये किसने किया। नेक्स्ट दोस्तों God no know, God no, God know, K N O W का दोस्तों क्या बोलते हैं हम लोग, नो बोलते हैं, नोज। गॉड नो एस लग गया तो गॉड, गॉड नो, यानी इसका मतलब क्या तो भगवान जाने। जैसे आपसे कोई पूछता है कि गमला किसने फोड़ा, ये किसने किया, तो आप क्या उसके लिए वो बोलते हैं how who did it. और जैसे पूछ देगा कि, कि तो आप, आपको आपसे यदि मान लीजिए पूछ रहे हैं आप नहीं देखे तो आप क्या बोलते हैं, गॉड नोन, यानी भगवान जाने। इसके लिए क्या बोलेंगे, भगवान जाने बोलते हैं ना, भगवान जाने, हम नहीं देखे, भगवान से पूछो। तो भगवान जाने का मतलब इंग्लिश में क्या बोलेंगे, गॉड नो, God, G O D God, K N O W S known, knows. Next दोस्तों डेट्स it's, dates it's का मतलब बस। जैसे आप कोई चीज़ खा रहे हैं, आपको आप नहीं लेना है कोई चीज़, आप फिर भी कोई खिलाने वाले आपको दे रहे हैं तो आप क्या बोलते हैं, बस, आप बस कीजिए, अब नहीं हमको चाहिए। तो दोस्तों बस कीजिए, इसके लिए क्या बोलेगा इंग्लिश में, डेट्स ट्रू। क्या प्रयोग कीजिएगा, डेट्स ट्रू। डेट्स ट्रू का मतलब क्या होता है दोस्तों, बस होता, बस होता है, यानी अब बस कीजिए, अब बहुत हो गया, यानी बस या बहुत हो गया, इसके लिए क्या प्रयोग कीजिएगा, डेट्स डेट्स it, यानी अब ये नहीं चाहिए, बस बहुत हो गया। नेक्स्ट दोस्तों बस के लिए आप क्या प्रयोग कीजिएगा, डेट्स it. That it's का मतलब क्या होगा, डेट it का मतलब दोस्तों क्या होगा, बस। और यदि आपको बोलना है कि बहुत हो गया तो दोस्तों बस के लिए तो डेट्स it बोलना है, बहुत हो गया कि इंग्लिश में क्या बोलेगा, इनफ is enough, बहुत हो गया। जैसे आप बोलते हैं ना बस बहुत हो गया, तो बस के लिए that's it, enough is enough, यानी बहुत हो गया। That's it's enough in enough, यानी बस बहुत हो गया। नेक्स्ट दोस्तों दसवां नंबर, जैसे आपको सब कुछ खिला, कोई आदमी मतलब आपको खिला, खाने व खिलाने वाले हैं, अच्छा से आपको खिला देते हैं, देख रेख करके, यानी पूरा केयरफुली ध्यानपूर्वक आपको खाना वाना खिलाते हैं, सभी चीज़ का ख्याल रखते हुए। दोस्तों तो आप लास्ट में यदि आप खाना खा लेते हैं तो आप उसको thank you कीजिएगा ना, धन्यवाद दीजिएगा। तो उसके लिए आप क्या बोलिएगा, डेट्स ऑल thank you, यानी ये सभी के लिए आपको धन्यवाद, यानी डेट्स ऑल thank you, यानी ये सभी चीज़ के लिए इस प्रकार इतना अच्छा बनाने के लिए, खिलाने के लिए thank you आपको। तो दोस्तों एक बार फिर हमसे सा-, हमारे साथ बोलिए, क्योंकि दोस्तों आप इसको आप नोट कर लिए होंगे। यदि आपको देखने में कोई दोस्तों प्रॉब्लम आ रहा है तो हम इसको बोल दिए हैं, आप ज़रूर लिख लिए होंगे दोस्तों। यदि फिर भी आपको कहीं दिक्कत है, एक बार अगेन हम रिकॉल करवा रहे हैं दोस्तों, आप मिलाते चलिएगा और रिविजन भी करते चलिएगा। जैसे दोस्तों शॉर्ट फ्रेज में पहला था ट्राई it on, यानी पहन कर देखो। दूसरा है दोस्तों ट्राई it out, यानी आजमा कर देखो। ट्राई it out. तीसरा है दोस्तों खा कर देखो, यानी ट्राई it out का प्रयोग आप कपड़ा आजमाने के लिए भी प्रयोग कर सकते हैं और खाने वाले चीज़ के लिए भी प्रयोग कर सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है चौथा नंबर डेट्स ट्रू, यानी सो तो है। हम लोग बहुत सारे भाषा में यूज कर लेते हैं सो तो है, इसके लिए इंग्लिश में बोलना है डेट्स ट्रू। पांचवा है दोस्तों सिंस when, यानी कब से। छठा दोस्तों who did it, यानी ये किसने किया। आप नहीं जानते तो क्या बोलते हैं, भगवान जाने। इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलना है, गॉड नोन, यानी भगवान जाने। आठवां दोस्तों डेट्स it, बस। डेट इट्स का मतलब बस, यानी आप कोई चीज़ को खाना आप नहीं, आप खाना चाहते बहुत ज़्यादा हो गया तो आप बोलेगा डेट्स it. तीसरा नौवा है, नौवा है दोस्तों इनफ is enough, यानी बहुत हो गया। जैसे आप जो खा रहे हैं ना, आपको बहुत इच्छा पूर्ण हो गया दोस्तों खाने के लिए, तो क्या बोलता है, बोलते हैं बहुत हो गया। इसके लिए इंग्लिश में प्रयोग करना है इनफ is enough, यानी बहुत हो गया। लास्ट ये सभी चीज़ों के लिए जो खिलाने वाले हैं उसको आप लास्ट में thank you करना चाहते हैं तो उसको आप बोलेगा डेट्स ऑल thank you, यानी ये सभी के लिए आपको धन्यवाद। दोस्तों ये जितना ये दसों फ्रेज है आप ज़रूर आप I hope सभी आप नोट कर लिए होंगे। यदि देखने में प्रॉब्लम है तो सुनकर दोस्तों आप लिख चुके होंगे। इसको क्या कीजिए, आप थ्री टाइम्स याद किए रिविजन करके इसको क्या कीजिए, जहाँ भी इस तरह का इस्तेमाल आपको करने का ज़रूरी पड़ जाता है दोस्तों, वहाँ पे आप इसका प्रयोग कीजिए और बोलने का कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। यदि आप बोलिएगा तभी आपको SPOKEN ENGLISH आएगा, बोलना आएगा, नहीं बोलिएगा दोस्तों तो ये नहीं आएगा। इसीलिए आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा बोलने का कोशिश कीजिए। जहाँ भी ज़रूर लगता है तो हिंदी के बदला में आप इंग्लिश में बोलने का कोशिश कीजिए। स्टार्टिंग में हाँ आपको गलती हो, होने से आप डरते रहते हैं, पर गलती हो, गलती करने के बाद ही आपको सीखने का मौका मिलेगा। यदि आपको गलती हो रहा है तो बार बार आप क्या कीजिए, उसको देखिएगा, देखते देखते क्या हो जाएगा, आपको सही हो जाएगा। जब सही हो जाएगा तो आपको सोचने का ज़रूरी भी नहीं है, जहाँ ज़रूर लगेगा वहाँ अपने आप बोलना स्टार्ट कर दीजिए दोस्तों। तो दोस्तों आज के क्लास में इतना ही। आज का क्लास ये इतना ही छोटा ही होगा क्योंकि इस टेक्निकल इशू के कारण ये क्लास थोड़ा छोटा ही हो रहा है दोस्तों। तो आज इतना ही, फिर से मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। तब तक यदि, यदि अभी तक यदि आप लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो चैनल को लाइक नहीं है तो लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब और शेयर भी कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट या जो भी साथी भाई जो कुछ जो भी है सब अपना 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 ये क्लास का फ़ायदा ले सके दोस्तों। तो दोस्तों आज के क्लास में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में दोस्तों। तक, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।